नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। Sanskriti IAS के weekly current affair series में आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज के अंतर्गत, इस महीने के, इस हफ्ते के अंतर्गत जो भी भूगोल, पर्यावरण और पारिस्थितिकी खंड से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण न्यूज है, जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती है, उन पर हम चर्चा करेंगे। उनसे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य होंगे उन पर हम प्रकाश डालेंगे। कौन-कौन से टॉपिक होंगे जिन पर हम चर्चा करेंगे, तो ये टॉपिक हैं जिन पर आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं और देखेंगे कि ये क्यों चर्चा में है और ये क्यों आपके लिए महत्वपूर्ण है। चलिए, आज के एपिसोड का पहला जो टॉपिक है वो जुड़ता है सहारा रेगिस्तान से, जहां पर कहा जा रहा है कि 50 वर्षों में पहली बार बाढ़ की स्थिति देखने को मिली। दुनिया में जो विभिन्न रेगिस्तान हैं, जो डेजर्ट्स फैले हुए हैं, उनमें सबसे महत्वपूर्ण है सहारा का रेगिस्तान। और इस रेगिस्तान का जो विस्तार है वो कई सारे देशों में फैला हुआ है। लगभग आप देखेंगे तो अनुमानतः लगभग 11 देशों में इस रेगिस्तान का विस्तार मूल रूप से देखने को मिलेगा। इस पर भी डिस्प्यूट है, लेकिन अभी हमारा क्या चर्चा का विषय है कि इस रेगिस्तान का जो विस्तार है अलग-अलग देशों के साथ मोरक्को जो देश है वहाँ पर भी है। वहीं से बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है कि इस मोरक्को के सहारा रेगिस्तान में अचानक भारी वर्षा हुई, बड़ी मूसलाधार वर्षा हुई और इस कारण से आप देख सकते हैं कि इस रेगिस्तान में एक तरह से बाढ़ की स्थिति देखने को मिली। और ये जो घटना है ये लगभग 50 वर्ष के इतिहास में पहली बार देखने को मिली है और इसी कारण से खास तौर पे ये चर्चा का विषय बनी हुई है। चलिए इससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उन पर हम बात कर लेते हैं। दुनिया की सबसे शुष्क जगह मानी जाने वाली है ये अफ्रीका का सहारा रेगिस्तानी क्षेत्र, जहां लगभग 50 वर्ष बाद पहली बार इस तरह की भारी वर्षा हुई है। इसी कारण से ये चर्चा में है। ये जो बारिश हुई है ये खास तौर पे I T C Z के सामान्य से अधिक उत्तर की तरफ शिफ्टिंग होने के कारण हुई है। बेसिंग जो शिफ्टिंग का प्रभाव होता है, जो, जो इसका मेथड है वो आप जानते होंगे। तो इसी अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र के उत्तर के तरफ, यानी सामान्य जहां तक ये शिफ्टिंग होती है उससे अधिक इसका स्थानांतरण होने के कारण ये घटना यहाँ पर देखने को मिली है। इसके अलावा मोरक्को में जो बाढ़ है इसके जुड़े हुए जो तथ्य हैं उन पर हम बात करें तो इस बारिश ने बंजर और सुनसान जगह को एक तरह से देखें तो हरियाली में बदल दिया है, क्योंकि ये जो पूरा क्षेत्र है ये वर्षा विहीन क्षेत्र है, यहाँ पर इस तरह का कोई वर्षा वाला क्षेत्र नहीं है। और इसी कारण से जब यहाँ पर वर्षा हुई तो यहाँ पर जो वनस्पतियाँ हैं, यहाँ विभिन्न जो ग्रास हैं वो तेज़ी से उगा। रेत के टीलों के नीचे अब पानी की चादरें फैल गई। आप देखते होंगे जब आप नदी के किनारे जाते होंगे और जब ऊपर सैंड होता है, जो रेत होता है, उसको हटाते होंगे तो नीचे क्या है, पानी की परत आपको देखने को मिलती है। ठीक वैसी स्थिति यहाँ पर देखने को मिलने लगी।
मोरक्को में दो दिन लगातार बारिश हुई और इस कारण से यहाँ पर देखें तो बड़े क्षेत्र में क्या है कि वर्षा का जो जल है वो दिखने लगा और यहाँ पर अभी तक का देश में साल भर की जो औसत वर्षा होती थी उसका भी रिकॉर्ड इस मात्र दो दिनों में टूट गया। तो इसी आंकड़े से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कितनी वर्षा हुई। कुछ अन्य बातों की चर्चा करें तो मोरक्को की जो मौसम विज्ञान एजेंसी है उसने ये कहा है कि राजधानी जो रबात है, यहाँ की मोरक्को की राजधानी रबात है, यहाँ से 450 किलोमीटर दक्षिण में स्थित जो टोगोनाइट गांव है, यहाँ पर 24 घंटे में 100 मिलीमीटर से अधिक वर्षा दर्ज की गई है। इससे पहले सहारा रेगिस्तान में वर्ष 1974 में 6 साल के सूखे के बाद बारिश हुई थी, जो बाद में बाढ़ में बदल गई थी। तो ये पिछला इतिहास है, लेकिन इस बार सारे रिकॉर्ड टूट चुके हैं। मौसम वैज्ञानिकों ने बताया है कि पिछले 50 साल में पहली बार सहारा रेगिस्तान में इतने कम समय में इतने अधिक मात्रा में वर्षा हुई है। यही नहीं, नासा के जो सैटेलाइट्स हैं उनकी जो तस्वीरें हैं वो ये दर्शा रहे हैं कि यहाँ पर जो इरिके झील है इसमें भी पानी भरता दिख रहा है, जो लगभग एक तरह से देखें तो पिछले तीन चार दशकों से पूरी तरह से ये झील लगातार सूख रही थी और इस कारण से देखें तो अब यहाँ कुछ सकारात्मक कह सकते हैं कि यहाँ पर न्यूज़ हमें देखने को मिल सकती है। बारिश से रेगिस्तान के नीचे भूजल जलभृतों को फिर से भरने में मदद मिलेगी, जो रेगिस्तानी समुदाय में पानी के जो आपूर्ति है उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण कह सकते हैं कि ये स्रोत हैं। तो इस तरह से हमने देख लिया। इसके अलावा थोड़ा सा अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो विभिन्न क्षेत्र हैं जहाँ पर सहारा डेजर्ट फैला हुआ है तो उसको दर्शाया गया है और इसी में से एक देश आपको देखने को मिलेगा मोरक्को, और इसके किनारे पे यानी यहाँ पर देखेंगे तो आपको इसकी राजधानी रबात देखने को मिलेगी। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। थोड़ा सा यहाँ पर सहारा जो मरुस्थल है उसके बेसिक जो जानकारी है उसे हम देख सकते हैं। जैसे अगर बात करें कि जो सहारा नाम है, ये जो वर्ड है ये अरबी वर्ड है। सहारा जो है इसका नाम अरबी है और इसका जो मीनिंग होता है वो होता है डेजर्ट यानी मरुस्थल। तो ये जो वर्ड लिया गया है सहारा, तो ये क्या है, अरब या अरबी जो भाषा होती है उसी से लिया गया है और इसका मीनिंग आप समझ रहे हैं। बानवे लाख वर्ग किलोमीटर कह सकते हैं कि इसका एरिया है। तो ये भी आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा क्षेत्रफल है सहारा का। दुनिया में सबसे बड़े जो रेगिस्तानी क्षेत्र हैं उनमें ये शामिल है और लगभग ग्यारह देश, जैसे देखिए Egypt, Sudan, Chad, Libya, Niger, Algeria, Mali, Mauritania, Western Sahara, Morocco, Tunisia में फैला हुआ ये मरुस्थल है। इसके दक्षिण में आएंगे तो आपको अर्ध शुष्क मरुस्थल देखने को मिलेगा। ये वाला जो क्षेत्र है इसके साउथ में आएंगे तो ये खास तौर पे यहाँ पर सो साहेल, इसका साहेल रीजन हम बोलते हैं।
ये एक तरह से ट्रांजिशन संक्रमण क्षेत्र है, जो मूल रूप से देखें तो ऊपर का जो गर्म रेगिस्तान है और नीचे आर्द्र सवाना वाला जो क्षेत्र है, इन दोनों के बीच में ये एक तरह से ट्रांजिशन स्टेट में फैला हुआ क्षेत्र है और ये चर्चा में बना रहता है। तो ये हमने देख लिया कुछ महत्वपूर्ण इससे जुड़े हुए जो तथ्य थे। तो ये था आज का न्यूज़। दूसरा जो न्यूज़ है उसकी हम चर्चा कर लेते हैं। Aurora Borealis, ये भी चर्चा में है, थोड़ा सा देखेंगे क्यों चर्चा में है। तो इसका जो संबंध है ये दुनिया के कई सारे देशों से, ये जो घटना है ये हाल ही में Aurora Borealis जो है ये यूएसए यानी अमेरिका, कनाडा, जर्मनी और भारत के लद्दाख के हानले गांव में देखी गई और इसी कारण से एक बार फिर से ये चर्चा में। आप देखिए बड़ा ही मनोरम कह सकते हैं दृश्य होता है और ये एक घटना है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि आखिर ये है क्या। लेकिन आप देखिए जहाँ भी ये परिदृश्य उभरता है वहाँ बड़ा ही कह सकते हैं विस्मित करने वाला ये दृश्य होता है। लोग इसे बड़े ही आ, कह सकते हैं अचंभे के साथ देखते हैं कि आखिर ये है क्या। इसी को हम बात करने वाले हैं Aurora Borealis की। देखिए अगर अरोरा की बात करें तो दक्षिणी और उत्तरी ध्रुव पर ये सामान्यतः रात में या सुबह होने से ठीक पहले ये दृश्य दिखता है। ये खास तौर पे लाल नीले रंग के मिश्रित प्रकाश को अरोरा हम कहते हैं। आप देखिए इसमें जो आप देखेंगे तो लाल और एक तरह से जो ब्लू है इनका मिश्रण आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, इसी को अरोरा नाम दिया गया है। सूर्य की सतह से जो आवेशित कण है जब पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तो अरोरा की उत्पत्ति होती है, ये ओरिजिन इसका होता है। पृथ्वी की ओर से तीव्र गति से चलने वाली जो सौर पवन है ये सूर्य के चुंबकीय क्षेत्र को भी अपने साथ ले जाती है, जो मैग्नेटोस्फीयर को बाधित करता है। इससे अरोरा सब स्टॉर्म उत्पन्न होता है। इसके अलावा थोड़ा सा अगर हम बात करें मैग्नेटोस्फीयर में विशेष प्रकार की जो प्लाज्मा जो वेव्स हैं, जो तरंगे हैं, जिन्हें हम कोरस तरंगे कहते हैं, ये भी उत्पन्न होती है। और मैग्नेटोस्फीयर के इलेक्ट्रॉनिक जो कण हैं, जो पार्टिकल्स हैं, ये पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र से नियंत्रित होते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो फील्ड होता है उससे ये कंट्रोल्ड होते हैं। जब सूर्य का चुंबकीय क्षेत्र पृथ्वी के निकट पहुंचता है तो ध्रुवों के समीप उत्पन्न जो सुरक्षात्मक चुंबकीय क्षेत्र है उससे ये डिफ्लेक्टेड हो जाते हैं, विक्षेपित हो जाते हैं। और इससे उत्तर और दक्षिण ध्रुवों पर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं और जो प्लाज्मा तरंगे हैं उनके परस्पर सम्मिलन से एक तरह का प्रकाशिक किरणें दिखाई देती हैं और इसी घटना को हम देख रहे हैं और ये चर्चा का विषय बने हुए। इसके अलावा अगर बात करें तो ध्रुवों के समीप इसकी जो उत्पत्ति है, इसके जो कारण है, ये उत्तरी अक्षांशों में इसे Aurora Borealis कहा जाता है, जबकि वहीं दक्षिण अक्षांश में आएंगे तो इसे अरोरा ऑस्ट्रेलिस का नाम दिया जाता है। तो ये महत्वपूर्ण है, दोनों में अंतर है। अरोरा जो बोरियालिस है इसको खास तौर पे जो अमेरिका है, जो कनाडा है, जो आइसलैंड है, जो ग्रीनलैंड है, जो नॉर्वे है, स्वीडन है, फिनलैंड है, यहाँ पर अक्सर ये जो घटना है ये देखने को मिलती है। अरोरा जो ऑस्ट्रेलिया है इसको Antarctica, Chile, Argentina, New Zealand और ऑस्ट्रेलिया में देखा जा सकता है। तो ये हमने देख लिया कि आखिर ये क्या है, क्यों चर्चा में है, इससे जुड़ी हुई जो महत्वपूर्ण बातें थी उन पर भी हमने चर्चा कर ली। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं Nagarjuna Sagar Srisailam tiger reserve की, क्योंकि ये न्यूज में है। क्यों है? तो तेंदुओं की आबादी में सबसे अधिक वृद्धि इस वन क्षेत्र में हुई है और इसी कारण से ये चर्चा में है, क्योंकि हाल ही में अगर देखें तो सांख्यिकी एवं कार्यक्रम जो क्रियान्वयन मंत्रालय है इसने एनवी स्टेटस इंडिया 2024 का जो पर्यावरण डेटा जारी किया है उसका सातवां एडिशन हाल ही में जारी किया गया और उसी में इस तरह के जो आंकड़े आए हैं उसमें इससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण आंकड़े आए हैं उसमें ये कहा गया है कि भारत में तेंदुओं की जो संख्या है वो लगभग तेरह हज़ार आठ सौ चौहत्तर है। इस रिपोर्ट में Nagarjuna Sagar Srisailam जो टाइगर रिजर्व है यहाँ पर अगर बात करें तो तेंदुओं की जो आबादी है वो क्या है कि यहाँ पर भारत के पचपन बाघ अभयारण्यों में पहला स्थान दिया गया है और इसी कारण से ये जो टाइगर रिजर्व है ये खास तौर पे चर्चा में है। यही नहीं, ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर Nagarjuna Sagar Srisailam जो टाइगर रिजर्व है यहाँ पर इस समय वर्तमान में जो तेंदुए हैं उनकी जो संख्या है वो तीन सौ साठ पहुँच चुकी है, जो बड़ा ही कह सकते हैं कि एक सकारात्मक न्यूज है, क्योंकि यहाँ पर तेंदुओं की संख्या तेजी से बढ़ रही है और इसी कारण से ये चर्चा में है। नागार्जुन सागर जो श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है इसे आप देख सकते हैं, इसके मैप को आप समझ सकते हैं कि इसकी अवस्थिति कहाँ पर है। इसके अलावा इससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनकी अगर हम बात करें तो नागार्जुन सागर श्रीशैलम जो टाइगर रिजर्व है ये भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में पाँच जिलों कुरनूल, प्रकाशम, गुंटूर और नालगोंडा के साथ महबूब नगर जिलों में ये फैला हुआ है और नल्ला मल्ला जो पहाड़ियाँ हैं उस क्षेत्र में भी इसका विस्तार देखने को मिल सकता है। यहाँ पर प्रमुख जो नदी है कृष्णा नदी, ये इस टाइगर रिजर्व की उत्तरी सीमा का निर्माण करती है, उत्तरी सीमा बनाती है। नागार्जुन श्रीशैलम जो टाइगर रिजर्व है इसमें आदिम जनजातियों में जो चेचू है ये प्रमुख रूप से यहाँ पर वास करती है। इसका क्षेत्र काफ़ी बड़ा है और इसके साथ अन्य जो जनजातियां हैं वो भी यहाँ पर वास करती है। इस टाइगर रिजर्व को उन्नीस सौ तिरासी में प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल किया गया था और वर्ष उन्नीस सौ बानवे में इसका नाम बदलकर राजीव गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य कर दिया गया था। तो इससे जुड़े हुए ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे। इसके अलावा अगर हम बात कर ले तो नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व में कई सारे झरने आपको देखने को मिल सकते हैं। इसमें जो एथिपोथला फॉल्स है, जो पेडा डुकडू है, इसके अलावा गुंडम है, चालेश्वरम है, ये कुछ प्रमुख यहाँ पर फॉल्स हैं, झरने आपको देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पाए जाने वाले जो प्रमुख जीव हैं उनमें आप देखेंगे कि बंगाल टाइगर, तेंदुआ, जंगली जो चित्तीदार बिल्ली है वो आपको देखने को मिल सकती है, पेंगोलिन देखने को मिल सकता है, मगरमच्छ, चीतल की कई सारी प्रजातियां हैं, सांभर हिरण है, भारतीय राक अजगर है, भारतीय सितारा कछुआ, भारतीय मोर, ऐसे बहुत सारे जो वन्य जीव हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। इस टाइगर रिजर्व में दक्षिणी उष्णकटिबंधीय शुष्क मिश्रित पर्णपाती वन से लेकर कांटेदार वन तथा विभिन्न प्रकार की झाड़ियाँ यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तो ये हमने देख लिया। इसके अलावा थोड़ा सा बात कर लेते हैं, एक प्रमुख झील है, ये चर्चा का विषय बनी हुई है। झील क्या है? झील का नाम है रूपकुंड झील। जलवायु परिवर्तन का प्रभाव इस झील के ऊपर देखने को मिल रहा है। इस समय देखेंगे तो पूरे दुनिया में चर्चा का विषय क्या है, तो क्लाइमेट चेंज है। क्लाइमेट चेंज के कारण है, क्लाइमेट चेंज के जो विभिन्न प्रभाव अब धीरे धीरे दिखने लगे हैं, वो चर्चा का विषय बने हुए। ये अलग बात है कि इसके लिए कई सारे प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन अब भी ये जो प्रयास हैं ये पर्याप्त नहीं है। और इसी क्रम में एक नया उदाहरण भारत से देखने को मिल रहा है, ये है जलवायु परिवर्तन के कारण जो उत्तराखंड की रूपकुंड झील है, ये प्रतिवर्ष क्या हो रही है, श्रिंक हो रही है, सिकुड़ रही है। इसका जो क्षेत्रफल है, इसका जो आयतन है, वो लगातार क्या कर रहा है, श्रिंक कर रहा है, ये छोटा होते जा रहा है। और इसके आकार और पारिस्थितिकी तंत्र अब प्रभावित हो रहे हैं क्लाइमेट चेंज की घटना के कारण। इसी कारण से ये चर्चा में है। अगर इस झील की बात करें तो इस झील का जो संबंध है ये उत्तराखंड से है। भारत का पर्वतीय राज्य है उत्तराखंड। यहाँ पर जो चमोली डिस्ट्रिक्ट है, जो चमोली जिला है, वहीं पर ये अवस्थित है। त्रिशूल पर्वत के आधार पर समुद्र तल से अगर देखें तो ये काफ़ी ऊंचाई पर 16,500 फीट, 16,500 फीट ऊंचे स्थल पे ये अवस्थित है। ये अपने किनारे पर पाए गए 500 से अधिक जो मानव कंकाल हैं, उस कारण से खास तौर पे इसको चर्चा मिली थी, जिसके कारण से इसे कंकालों के झील के नाम से भी जाना जाता है। यानी यहाँ पर बड़ी संख्या में जो कंकाल मिले थे, इस कारण से इस पर कई सारे शोध हुए हैं। वर्ष 1942 में एक वन अधिकारी एच के जो मधवाल हैं, इनके द्वारा यहाँ पर जमे हुए पानी में जो मानव अस्थियाँ हैं उनकी मौजूदगी देखी गई और इसके बाद इस झील के तरफ पूरे दुनिया की नज़रें गई और फिर इस पर धीरे धीरे रिसर्च हुआ। थोड़ा सा रिसर्च के बारे में अगर देखें तो कंकालों को लेकर यहाँ पर कई सारे सिद्धांत प्रतिपादित किए गए। भारत, अमेरिका और जर्मनी के जो वैज्ञानिक हैं इनके द्वारा वर्ष 2019 में किए गए एक स्टडी ने इस सिद्धांत को खारिज कर दिया कि ये जो कंकाल है ये एक ही समूह के हैं। इन्होंने ये कहा कि ये जो कंकाल यहाँ पर देखने को मिले हैं ये एक समूह के नहीं हैं। इसके बजाय शोध में ये दावा किया गया कि ये जो व्यक्ति हैं ये आनुवांशिक रूप से विविध हैं, ये अलग-अलग हैं तथा इनकी जो मृत्यु हुई है वो क्या है कि इनके मृत्यु के बीच में लगभग 1000 वर्षों का अंतर है। तो ऐसा नहीं है कि ये सामूहिक रूप से जो यहाँ पर कंकाल मिले हैं इनका सामूहिक डेथ हुआ है या इनका जो अवस्थिति से जो संबंध है वो एक स्थान से नहीं है बल्कि अलग-अलग क्षेत्रों से। इनमें से कुछ कंकालों से मिले जो प्राचीन डीएनए है, जो डीएनए टेस्ट हुआ उसके आधार पर यह कहा गया कि भारत में भूमध्य सागरी जो प्रवासी हैं उनके आने का पता चलता है। कहने का मतलब क्या है कि उस समय इस झील क्षेत्र में हो सकता है कि भूमध्य सागरी क्षेत्र से जो लोग हैं, चाहे इसकी विशेषता को ध्यान में रखते हुए या अन्य किसी कारण से यहाँ पर आए थे और इसी कारण से उनके जो नर कंकाल है यहाँ पर पाए गए हैं। तो ये हमने देख लिया। इसके अलावा एक और न्यूज़ है जो महत्वपूर्ण है आपके लिए, ये है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। अब ये बना है देश में दूसरा सर्वाधिक सघनता निवास वाला स्थान, तो इस कारण से ये चर्चा में है। असम में ये आपको राष्ट्रीय उद्यान, ये नेशनल पार्क देखने को मिल सकता है। यहाँ पर कई सारी जो प्रजातियाँ हैं उनकी, कई सारी जो जीव हैं उनकी प्रजातियाँ देखने को मिलेंगी। जैसे यहाँ पर इस वन्य जीव अभ्यारण्य में, इस राष्ट्रीय उद्यान में जाएंगे तो तितली की लगभग चार सौ छियालीस जो प्रजातियां हैं वो आपको देखने को मिलेंगी। और यही नहीं, इसके साथ ही ये जो नेशनल पार्क है ये भारत में दूसरा सर्वाधिक सघनता वाला निवास वाला स्थान बन चुका है अरुणाचल प्रदेश का। इससे पहले जो नामदफा राष्ट्रीय उद्यान था ये देश में सर्वाधिक सघनता वाला निवास था, तो इस कारण से ये चर्चा में है। इसके साथ अगर इससे जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं उन पर हम चर्चा करें। काजीरंगा राष्ट्रीय जो उद्यान है ये असम के गोलाघाट और नगांव जिलों में फैला हुआ है। इसका विस्तार यहाँ पर दो जिलों में खास तौर पे देखने को मिलेगा। यहाँ से एक महत्वपूर्ण नदी गुजरती है जिसका नाम है दिपलू नदी। ये आपको ध्यान देना है कि इस राष्ट्रीय उद्यान से दिपलू नदी प्रवाहित होती है, एक तरह से इससे कटते हुए निकलती है। वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था ये, और काजीरंगा को वर्ष उन्नीस सौ पचासी में अपने अद्वितीय प्राकृतिक पर्यावरण के लिए जो यूनेस्को है इसके द्वारा विश्व विरासत स्थल में शामिल किया गया था, यानी विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया था। यही नहीं, बर्ड लाइफ इंटरनेशनल जो सोसाइटी है उसके द्वारा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को एक महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र घोषित किया गया था, क्योंकि यहाँ पर पक्षियों की कई सारी जो प्रजाति है वो देखने को मिलती है। यहाँ पर अगर देखें तो ये जो राष्ट्रीय उद्यान है खास तौर पे भारतीय जो गैंडे हैं उनके निवास स्थल के रूप में जाना जाता है। जैसे अगर बात करें कि अभी तक दो हज़ार बाईस के जो आंकड़े आए हैं उनके अनुसार इस क्षेत्र में लगभग दो हज़ार छह सौ तेरह गैंडे पाए गए हैं। एक बड़ी संख्या यहाँ पर निवास करती है भारतीय गैंडों की। गैंडों के अतिरिक्त यहाँ पर बहुत सारे वन्य जीव देखे जाते हैं जिनमें बाघ, दलदली हिरण, जंगली भैंसा, हाथी, बिल्ली, भारतीय सीवेट, सांभर, बार्किंग हिरण, हाग हिरण, गौर, हुलाक गिब्बन और असमिया मकाक जो है, इसके अलावा रीसस मकाक, स्लाथ, भालू और उदबिलाव जैसे जो विभिन्न वन्य जीव हैं वो यहाँ पर पाए जाते हैं। तो इस तरह से हमने बात कर लिया कि इस हफ्ते जो भी भूगोल, पर्यावरण, पारिस्थितिकी से जुड़े हुए प्रमुख न्यूज़ थे जो चर्चा में थे और वो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकते थे, उन पर हमने चर्चा की और उनसे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको भी अपने इस एपिसोड में शामिल किया। तो आज के एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में एक नए अंक में अलग अलग भूगोल, पर्यावरण, पारिस्थितिकी से जुड़े हुए विभिन्न न्यूज़ के साथ फिर मिलेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।